हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं masala fish curry. ये रेसिपी आप एक बार बनाओगे तो इसका टेस्ट आप भूल नहीं पाओगे। मैं हूं आपका होस्ट गौरव और स्वागत है आपका द इंडियन किचन में। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ Rohu Fish लिया है एक kg और इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसे मैरिनेट करना है तो मैंने यहाँ एक टेबल स्पून हल्दी डाल लिया है, एक टेबल स्पून नमक और एक टेबल स्पून कश्मीरी मिर्च। इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। अब आइए हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फ़िश के दोनों साइड मसाला अच्छे से लगा लेते हैं और इसे आधे घंटे के लिए हम Marination के लिए रख देंगे। तो अब चलते हैं हम फ़िश को फ्राई कर लेते हैं। आप फ्राई करके ही फ़िश बनाएं, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो मैंने एक पैन में मस्टर्ड ऑयल ले लिया है और इसे गर्म करके इसमें फ़िश डाल देते हैं। फ़िश को अच्छे से फ्राई करने के लिए ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही लगता है ताकि इसमें फ़िश चिपके ना। फ्लेम को हमें medium ही पे रखना है। तीन मिनट medium फ्लेम पे फ्राई होने के बाद अब हम इसे दूसरे साइड पलट लेते हैं। तीन मिनट से ज़्यादा फ़िश फ्राई नहीं करना है एक साइड से, वरना फ़िश ओवर कुक हो जाएगी। दूसरी साइड से भी हमारी फ़िश तीन मिनट फ्राई हो चुकी है, तो आइए इसे हम निकाल लेते हैं। अब मसालों में मैंने यहाँ लिया है दो टेबलस्पून खड़ी धनिया, एक पूरे लहसुन को छील लिया है, जीरा लिया है दो टेबलस्पून, आठ दस लाल मिर्च ली है, प्याज हमने तीन medium साइज़ के कट कर लिए हैं और काली मिर्च पंद्रह से बीस ली है। अब सारे मसालों को हम मिक्सी में डाल लेते हैं और इसे हम पीस लेते हैं अच्छे से। तो अब तैयार हो गया है हमारा मसालों का पेस्ट। अब मैंने यहाँ एक दूसरा पैन ले लिया है और फ़िश फ्राई में जो ऑयल बचा था उसको मैंने यहाँ यूज़ कर लिया है। ऑयल गर्म होते ही सबसे पहले मैंने यहाँ मेथी दाना डाला है हाफ टेबल स्पून और इसे अच्छे से हम डार्क ब्राउन कर लेते हैं, वरना मेथी का टेस्ट तीखा आएगा। अब हम इसमें मसालों का पेस्ट डालते हैं जो मिक्सी में हमने पीसा था। अब मसालों को हमें अच्छे से पकाना है। अब इसमें हम ऐड कर लेते हैं हाफ टेबल स्पून हल्दी, हाफ टेबल स्पून कश्मीरी मिर्च ताकि कलर इससे बहुत अच्छा आए। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और ढक देते हैं। मसाले को 10 मिनट ढक के पकाने के बाद आइए इसे हम खोल लेते हैं। ये देखिए ऑयल सरफेस पे आ चुका है, हमारा मसाला पक चुका है ये। तो इसे हम चला के दो medium साइज़ के टमाटर डाल देते हैं इसमें और साथ ही एक टेबल स्पून नमक और इसे अच्छे से मिक्स करके हम ढक देते हैं दो से तीन मिनट के लिए ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए। तीन मिनट बाद हम ढक्कन हटा लेते हैं और इसे हम अच्छे से चला लेते हैं।
टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं तो अब हम इसमें दो coffee cup warm water add कर लेते हैं। अब फ्लेम को हम हाई कर लेते हैं और इसमें एक उबाल आने देते हैं। उबाल आ चुका है तो अब हम इसे चला के फ़िश डाल देते हैं इसमें। साइड से इसे हम चला के चार से पाँच मिनट के लिए ढक देते हैं लो फ्लेम पे। अब ढक्कन इसका हटा लेते हैं और साइड से थोड़ा थोड़ा चला लेते हैं ताकि फ़िश टूटे ना। तो अब हमारी super tasty masala fish curry तैयार है खाने के लिए। तो आइए इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसे हरी धनिया से हम गार्निश कर लेते हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। ये बनाने में बहुत ही आसान और खाने में सुपर टेस्टी है। और कमेंट करके आप ज़रूर बताना कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कर लें और चैनल पे अगर नए हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा लें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि नेक्स्ट रेसिपी आप कौन सी देखना चाहते हैं। Thanks for watching guys.